Hello friends, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे इस Video Lecture में। तो आज के इस Video Lecture में हम लोग बात करने वाले हैं need of fibre optic communication. Optical जो फाइबर कम्युनिकेशन है उसकी जरूरत क्यों है, ठीक है। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि क्यों नीड होता है optical fibre communication का। तो चलिए समझते हैं। Fiber optical communication system has emerged as most important communication system, ठीक है। तो जो optical fibre communication system होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट Communication System होता है। अगर हम लोग कंपेयर करें, compared to traditional system because of following requirements. अगर हम लोग जो नॉर्मल ट्रांसमिशन लाइन होता है, जो नॉर्मल Communication System होता है, उससे हम लोग कंपेयर करें तो जो फाइबर optical communication होता है, जो optical fibre communication होता है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों इंपॉर्टेंट, क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, अभी हम लोग समझते हैं एक एक करके। तो फर्स्ट पॉइंट होता है इसमें ट्रांसमिशन लॉसेस। तो जो हम लोग का ट्रांस Communication System होता है उसमें कोशिश यही रहता है कि कम से कम डाटा का लॉस हो, ठीक है। जो हम लोग, जो भी सिग्नल हम लोग ट्रांसमिट कर रहे हैं वो सिग्नल कम से कम उसमें लॉसेस हो। तो in long distance transmission system, लंबी दूरी के लिए ट्रांसमिस, ट्रांसमिशन करने के लिए, डाटा को ट्रांसमिट करने के लिए, लॉन्ग डिस्टेंस में डाटा को ट्रांसमिट करने के लिए there are need of low losses transmission line और मीडियम। तो अगर हम लोग को जो डाटा है वो लॉन्ग डिस्टेंस में ट्रांसमिट करना है तो जो लॉसेस होता है वो लो होना चाहिए, ठीक है। तो जो optical fibre communication होता है इस रिक्वायरमेंट को पूरा करता है, क्योंकि जो भी हम लोग सिग्नल ट्रांसमिट करते हैं optical fibre communication, जो ऑप्टिकल फाइबर केबल होता है उसके थ्रू जो भी हम लोग कम्युनिकेट करते हैं optical fibre communication के द्वारा, उसमें जो लॉसेस होते हैं वो कम होती हैं, ठीक है। अब हम लोग देखने वाले हैं इसका second point, compact system. There is need of compact and less weight transmitter and receiver. तो जो हम लोग Communication System यूज कर रहे हैं, जो भी हम लोग Communication System यूज कर रहे हैं, उसमें रिक्वायरमेंट क्या होना चाहिए कि जो ट्रांसमीटर है और जो रिसीवर है, जो ट्रांसमीटर है और जो रिसीवर है, इनका साइज, वेट, साइज भी छोटा होना चाहिए और वेट भी कम होना चाहिए और कॉम्पैक्ट भी होना चाहिए, साइज में छोटा होना चाहिए, कॉम्पैक्ट मतलब छोटा होना चाहिए और इनका वेट भी कम होना चाहिए। तो यही रिक्वायरमेंट होता है ये भी पूरा करता है कौन, optical fibre communication. ठीक है, तो optical fibre communication का जो ट्रांसमीटर रिसीवर होता है वो भी वेट में क्या होते हैं, कम होते हैं और साइज में भी कॉम्पैक्ट होते हैं, छोटे होते हैं। ठीक है, अगला point long span. Long span में क्या होता है, there is need of increase span of transmission. तो जो ट्रांसमिशन होता है उसमें जो स्पेन होता है वो अधिक होने की जरूरत होती है, जो कि जो optical fibre communication होता है उसमें ज्यादा होता है। ठीक है, अगला point data rate. Data rate में क्या होता है, there is need of increased bit rate for data transmission. तो जो भी हम लोग को ट्रांसमिट करना है डेटा को, ठीक है, जो भी डेटा को हम लोग ट्रांसमिट करना है उसमें क्या होगा कि जो भी हम लोग डाटा ट्रांसमिशन का यूज करेंगे उसके लिए जो बिट रेट होगा वो इंक्रीज होने की जरूरत है। ठीक है, जल्दी जल्दी हम लोग को डाटा सेंड करना होगा, तो ये भी रिक्वायरमेंट पूरा करता है कौन, optical fibre communication. तो यही था, सिंपल था need of optical fibre communication. तो आई होप यह Video Lecture आपको अच्छे से समझ में आएगा कि कैस क्यों आवश्यकता होता है optical fibre communication का। तो आई होप वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का Video Lecture आगे भी आता रहेगा। और जो हम लोग का सब्जेक्ट है optical fibre communication, इसके सारे लेक्चर को हम लोग कंप्लीट अपने सिलेबस के अनुसार कंप्लीट इसको करेंगे। ठीक है, तो एक एक लेक्चर हम लोग बारी बारी से अपलोड करने वाले हैं, तो बहुत ही मजा आने वाला है। ठीक है, तो Thanks For Watching This Video, thank you so much, जय हिंद।